हलो, माइडियर फ्रेंड्स। हाइर ओडर डरिवेटिव के नेक्स्ट सेशन में आपको क्वेशन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं जो cbsc में आये हैं जो ncrt में जो एक्जेंपलर में इस तरह के क्वेशन हम कवर करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको question number sorry question जो CBSE में 2010 में आया उससे start करता हूँ question number 1 और question है CBSE 2010 higher order derivatives का 2010 का question y is equal to sin of 1 by 2 log y ये दिया हुआ है आपको और हमें प्रूव करना है 1 minus x square y2 minus xy1 is equal to 4y इस तरह का तो नहीं पर इससे मिलता जुलता question आपके पास आपकी NCRT बुक में भी है ये मैंने कुछ notes बनाई हुए है जिसमें पिछले साल के questions और काफी important questions मैं रखता हूँ अपने पास तो उसमें से मैंने आपके लिए ये question लिया है तो ये sorry y की जगे यहां x है और आपको ये प्रूव करना है तो ये देखिए आप सबसे पहले sign को उधर बेज दें तो यह हो जाएगा sign inverse x is equal to log y अब आप इसको इस तरह से लिख लें log y is equal to 2 sign inverse x हर question के बाद मैं आप एक question आपको ऐसा दूँगा जिसमें आपको कुछ नया करने को सीखने को मिलेगा और जो आप खुद करिएगा log y का differentiation अब differentiate कर रहे हैं 1 by y और y का differentiation y1 2 upon under root sin inverse x का derivative होगा 1 upon under root 1 minus x square यह हमने differentiate कर दिया तो यह आप यहां लिखनें कि differentiating both sides with respect to x अब आप इसमें थोड़ा cross multiplication कर दें तो उसको root 1 minus x square को उधर बेज दीजिए root 1 minus x square उदर y1 is equal to यह हो गया आपका 2y तो अब एक काम करें आप स्क्वेरिंग कर दें अगर आप स्क्वेरिंग कर देंगे रूट आने की वजह से तो आपका यह तरह से हो जाएगा 1 minus x square y1 square और यहां पर हो जाएगा आपका 4y square अब इसका differentiation फिर से करेंगे तो 1 minus x square constant y1 square का पहले power का होगा 2y1 फिर y1 का भी होगा तो y1 का दोस्तों हो जाएगा y2 प्लस अब y1 square constant रहेगा और 1 minus x square का differentiation 1 का 0 और x square का 2x 4y square का differentiation कितना होगा पहले power का होगा तो 2 into y फिर y का differentiation होगा y1 यह कैसे आया तो यह differentiate करने से आया दोनों sides अब आप 2y1 cancel कर दें तो 2y1 से डिवाइट कर दें तो अगर आपने 2y1 से सब को डिवाइट कर दिया तो यह जाएगा जो 4 into y तो यही हमको प्रूव करना था और एकदम आसानी से आपने देखा कि हमने कर दिया तो मैं आपको जो खह रहा था कि इसी तरह का मैं एक question आपको करने को दूँगा तो वो question मैं लिख देता हूं question number 2 है y is equal to x is equal to 10 of 1 upon a log y बिल्कुल इसी तरह से करना आपको और क्या प्रूव करना है वो भी मैं लिख देता हूं आपको प्रूव करना है 1 plus x square d2 y by dx square plus x dy by dx is equal to 2 तो यह आप अपनी मेहनज से करें करेंगे तो आपको confidence भी फील होगा और आप जब confident फील करेंगे तो आपको एक विसेश तरह की energy भी आएगी अब आप देखिए question number 3 जो है कि मैं ncrt से लेता हूं और ncrt में question number 3 जो है लेकिन आपकी question number जो हमारा 3 बनेगा वह आपकी ncrt का ncrt का exercise पाइप पॉइंट सेवन आइटिंक 5.7 का question number 17 है y is equal to 10 inverse x whole square यह given है और हमको prove करना है x square plus 1 whole square y2 plus 2x x square plus 1 y1 is equal to 2 y1 is equal to 2 यह हमें prove करना है यह आपकी book का question number 17 है ncrt का तो प्रूव करने के लिए सबसे पहले आप इसको differentiate करें बिल्कुल देखिए मैं इतनी कम से कम जगे में इसको कर दूंगा आप बिल्कुल साथ बने रहे 2 10 inverse x upon 1 और 10 inverse x का भी होगा 1 upon 1 plus x square अब आपको मालू है कि 1 plus x square को उधर बेज दें अगर उधर बेज देंगे तो आपका question आसान हो जाएगा 1 plus x square y1 is equal to 2 10 inverse x यह इसका derivative हो गया अब फिर से इसको differentiate करेंगे तो जब आप फिर से differentiate करेंगे तो यह हो जाएगा 1 plus x square constant y1 का derivative हो जाएगा y2 plus 1 plus x square का हो जाएगा 0 plus 2x और y1 आपका constant 2 upon 1 plus x square इस बार left side में square root नहीं था left side में square root होता तो square कर देते हैं अभी square root था नहीं तो नहीं किया यह 1 plus x square इदर multiply करने है यह आगे आपका answer 1 plus x square whole square y2 plus 2x 1 plus x square y1 is equal to 2 यह इसका answer हो गया देखिया आप 1, 2, 3 और 4 चार step में आपका question solve हो गया और आपको जो prove करना था automatically आपको यह प्रूव करना था यही आपका proof आ गया question में आपको बताया कि question NCRT का है exercise भी बताई आपको exercise है 5.7 अब आपको और आगे discuss करते हैं इसी तरह का question आपके पास NCRT का और है जो miscellaneous का है और वो है question number 23 miscellaneous का question number 23 है और वो question इस तरह से है जिसको हम अपने लिए question number 4 बोल रहे है यह NCRT का miscellaneous है miscellaneous miscellaneous exercise का question number 23 है y is equal to e to the power a cos inverse x दिया है और हमको प्रूव करना है 1-x square d2y by dx square minus x dy by dx minus a square y is equal to 0 अब आप इसको कैसे करें तो इसको differentiate कर दें जहें लिखा है y का differentiation dy by dx क्योंकि इसमें dy by dx d2 y by dx square उसमें y1 y2 था तो y1 y2 से किया e to the power a cos inverse x a cos inverse x का minus a upon root 1 minus x square यह इसके upon में आया इसको भी वहाँ भेज दें तो यह जाएगा root 1 minus x square dy by dx e to the power a cos inverse x को क्या लिख सकते है y तो यह हो जाएगा y into minus a यह y कहां से लिखा है तो यह use quote कर दें कि from one using one squaring अब आप squaring करेंगे यह हो जाएगा one minus x square dy by dx whole square a square y square अब आपको एक बार और differentiate करना है एक बार और डिफ्रेंशेट करें और आपका answer आजाएगा कितना सिंबल है कितना असान है और कम से कम से कम स्टेप्स में मैंने किया है आप भी बहुत कम से कम स्टेप्स में कर लेंगे तो देखिए कि आपको मजा ही आ जाएगा और आपका कॉंफिडेंस और बढ़ जाएगा डिफ्रेंशेटिंग अगें डिफ्रेंशेटिंग अगें एक बार और इफ्रेंशेट करना एक यो करना है क्यों कि उसमें सेकेंड ओर लिखा थी को तो करना का नहीं है दिस्टरीफ्र ऐस का डिफ्रेंश सेचे vaporी का भी तो हुजाएगा हुज दि-टू आपा डि-क माइस इसक्वेर प्लस बोन मैस से स्क्वेर का जीरो मेस टू-क्व एक्स डी माइस इसक्वेर constant right side में क्या है a square y square का हो जाएगा 2y y square का पे ले 2y फिर y का भी होगा y का कितना होगा डिवाइब डिएक्स अब सबसे तू डिवाइब डिएक्स कैंसल होगा तो हम डिवाइब कर देंगे तो डिवाइब डिएक्स से तो डिवाइब डिएक्स से जब आप डिवाइब करोगा ना तो यह देखिये टू डिवाइब डिएक्स इसमें भी देखिये टू डिवाइब डिएक्स इसमें भी देखिये टू डिवाइब डिएक्स इसमें भी देखिये टू डिवाइब डिए X is equal to a square और वो वाई यही तो प्रूव करना था ना तो यह हो गया प्रूव देखें कितना असानी से प्रूव हुआ तो बस थोड़ा सा दिमाग लगा दें थोड़ी सी ट्रिक लगा देंगे तो हमारा question एकदम से आ जाएगा अब आपको question जो 2010 कही है वो मैं और discuss करता हूं तो होता कि आएगा कि तीन साइट आते हैं पेपर के तो किसी पेपर में कुछ किसी पेपर में कुछ तो आप से सोचो कि पिछला भी question 2010 का बताया था अब यह question 2010 का था मेरे काल से question हमने जो लिया था फॉर्थ था तो अब मैं आपको फिफ्ट कुश्चन बता रहा हूं और यह आजा है CBSC 2010 वाइज इकल टू कोशेक इनवर्स एक्स यह दिया है आपको वाइज इकल टू कोशेक इनवर्स एक्स और आपको प्रूव करना है एक्स इंटू एक्स स्क्वेर माइनस वन देखें इसको कैसे प्रूव करेंगे बिल्कुल सिंपल है आप खुद भी ट्रै कर सकते हैं कहीं प्रॉब्लम आए तो देख सकते हैं डी वाइब डी एक्स क्या होगा यह यह तो डी वाइब डी एक्स होगा आपके पास कोशेक इंवर्स का याद रहें माइनस वन अपॉन एक्स मॉड भी लगा सकते हैं मॉड लगा हुआ तो कोई खुछ से फर्क नहीं पड़े खास अभी अब इसको शिफ्ट कर दें तो यह जाएगा एक्स अंडरूट एक्स स्क्वेर माइनस वन डी नियुक्त करेंगें एक्स आग को अब एक्स स्क्वेर माइनस डी भाइवा दी एक्स अब फिर से इसको डिफ्रेंशेट कर देनें तो यह जाएगा डिफ्रेंशिटी का गेंट एक्स प्रोडक्ट टूल में तीन प्रोडक्ट हो गया है इसमें देखिए पहला प्रड़क्त हो गया यह दूसरा हो गया और यह तीसरा तीन चीजें है प्रड़क्त में तो तीन का रूल लगाना पड़ेगा तो पहला वाला कर देते हैं पहले वाले का हो जाएगा डिफ्रेंशेशन डू एक्स सेकेंड और थर्ड कॉंस्टेंट प अब किसका होगा अब होगा फोर्स्ट सेकेंड कॉंस्टेंट थार्ड वाले का तो थार्ड वाले को जाएगा टू डीवाइब डीएक्स डीटू डीएक्स स्कूरर इस इकोल टू माइनस वन का डेरिवेट्ट व जीरो माइनस वन का जीरो अब सबको टू डीवाइब डीएक्स से डिवाइड कर दो सबको टू डीवाइब डीएक्स से डिवाइड कर दो टू डीवाइब डीएक्स से डिवाइड करो डिवाइडिंग बाई तो यहां कैंसल टू डीवाइब डीएक्स यहां भी चैंसल पूड ए पास ईहां भी एक सब्सक्राइब कर वर लिए आपके पास एक एक्स स्क्वेर माइनस वन दी डी डी एक्स और यह हो जाएगा आपका एक्सक्यू ४ दी वांवाइवाइडी है these और यह हो जाएगा आपके पास प्लसte Search स्वाइब एक्सस्क्वार में लिवाइज हैं ओ स्वारी नू करना है तो एक से से और दिवारीट कर देंकर लेक्ष इसे कर देंगे तो रहीम जाएख आपके पास क्लीवाइब minus 1 D y by D x x square D y by D x plus x x square minus 1 D 2 y by D x square is equal to 0 इसको सबसे पहले लिख गाएं x x square minus 1 D 2 y by D x स्कूर्ट पर इन दोनों में से देवाइब दीयक्स कमन नहीं से स्क्वाइब को जोड देंगे एक σε स्क्वाइब एक सब्सक्राइब कर दिया और बिना किसी तनाव के अब आपको मैं एगला क्वेस्टिन बोलता हूं जो इसी तरह के विश्टिन है और आप ट्राय करना और करना सेल्फ और मुझे बताना क्या आपको क्या प्रॉब्लम आई मेरा यह वाट्सप नंबर है यू कैन नोट इट और यह स्टूडेंट्स के लिए जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं बस आप ध्यान रखिए वाइज इकल टू इसको सिक्स्त है नंबर अगर कभी मेरे से गलात हो गया हो तो नेवर माइंड वाइज इकल टू साइन इंवर्स एक्स होल स्क्वेर और आपको प्रूव करना है वन माइनस एक्स स्क्वेर वाइटू माइनस एक्स वाइवन इस इकल टू तो यह आप कुछ ट्राय करना और खुद प्रूव करना प्राब्लेम आई गी तो यू आर मोस्ट वेलकम तब मैं आपके लिए हमेशा रहूंगा और यह क्वेस्चन के साथ एक विशेश तरह का क्वेस्चन जो मैं आपको बड़ा चैलेंजिंक क्वेस्चन है तो वह मैं आपको चैलेंज डिता हूं आप अगर करेंगे करके भेजेंगे तो हुआ बूम हैपी और यह मेरा वाट्सब नंबर है ऊप्सेम आपको लिखता हूं y is equal to, यह challenging question है, question number 7 और I expect you would be able to solve it y is equal to x to the power n minus 1 log x और आपको prove करना है x square y2 plus 3 minus 2n x y1 plus n minus 1 square y is equal to 0 और आप यह सारे वीडियोज मेरे देखते रहें अपने दोस्तों को भी बताते रहें चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ऐसी गोसिस करें कि यह उन बच्चों तक पहुंच जाए जहां तक ऐसी facility नहीं मिलती कि इस तरह के question वो विचारे solve कर पाएं, तो wish you all the best my dear जहां एंचों चैनल को अबचल करें